इंटरनेशनल इंडियन फिल्म अकेडमी यानी कि iifa award 2022 इस बार अबू धाबी में आयोजित हुआ। अवॉर्ड फंक्शन में बॉलीवुड सलमान खान, अनन्या पांडे, सारा अली खान से लेकर बॉलीवुड के कई सितारों ने आईफा में अपने धमाकेदार अंदाज से रौनक जमाई। किसे मिला कौन सा अवॉर्ड? स्टार्स के स्टाइलिश लुक से लेकर उनके शानदार परफॉर्मेंस के वीडियो सोशल मीडिया पर छाए हुए हैं। अवार्ड्स की बात करें तो इस साल विक्की कौशल ने आईफा में बेस्ट एक्टर का अवार्ड अपने नाम किया है। वहीं कृति सेनन को बेस्ट एक्ट्रेस के अवार्ड से नवाजा गया है। आइए आपको बताते हैं आईफा 2022 में किसको मिला कौन सा award. Best film Shershaah, best director Vishnuvardhan को शेरशाह के लिए, best actor lead role Vicky Kaushal को सरदार उधम के लिए, best actress lead role Kriti Sanon को मिमी के लिए, best actor supporting role Pankaj Tripathi को लूडो के लिए, best actress supporting role Sai Tamhankar को मिमी के लिए, best debut male Ahan Shetty Tadap, best debut female Sharvari Wagh Bunty और Babli two, best playback singer male Jubin Nautiyal Raatan Lambiyan Shershaah, best playback singer female Asees Kaur Raatan Lambiyan Shershaah, best lyrics Kausar Munir को फिल्म तिरासी के गाने लहरा दो के लिए, best original story Anurag Basu Ludo, best story updates Kabir Khan Sanjay Puran Singh को तिरासी के लिए, बेस्ट म्यूजिक डायरेक्टर अवार्ड में टाई रहा। ये अवार्ड अतरंगी रे के लिए ए आर रहमान और शेरशाह के लिए Tanishka Bagchi, Jasleen Royal, Javed Mohsin, pre प्रॉक जॉनी को मिला। आईफा 2022 अवार्ड नाइट की बात करें तो इस फंक्शन को सलमान खान, रितेश देशमुख और मनीष पॉल ने होस्ट किया। तीनों स्टार्स ने अपने रॉकिंग और ह्यूमरस अंदाज से अवार्ड फंक्शन में चार चांद लगा दिए।